गुड मॉर्निंग स्टूडेंट जैसे कि बेटा अभी तक हम लोग पढ़ रहे हैं Apathit Gadyansh. तो कुछ बच्चों को तो समझ में आ गया है, लेकिन कुछ बच्चों को लग रहा है कि अभी समझ में नहीं आया कि Apathit का आंसर कैसे देना है और उनका शीर्षक क्या होना चाहिए। तो आइए सबसे पहले हम आपको Apathit के बारे में बताते हैं कि Apathit क्या होता है और कैसे हमें उसका आंसर देना चाहिए। तो सबसे पहले बेटा हम लोग जानेंगे Apathit क्या है। तो Apathit देखिए क्या है, शब्द का अर्थ है जो कभी पढ़ा ना गया हो, अर्थात Apathit Gadyansh वे गद्यांश है जिनको छात्रों ने पहले कभी अपनी पाठ्यपुस्तक में न पढ़ा न हो। Apathit Gadyansh देकर उस पर भावबोध संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं। इन प्रश्नों के उत्तर छात्रों को उसी गद्यांश के आधार पर देने होते हैं। उत्तर देते समय कोशिश करनी चाहिए कि उत्तम में गद्यांश के वाक्यों को जैसा का तैसा न उतारा जाए, क्यों बल्कि उसमें कही गई बात को अपने शब्दों में व्यक्त किया जाए। देखिए अभी हमने आपको बताया कि इसमें दिया हुआ है कि जो गद्यांश दिए गए हैं कि सेम टू सेम उतारने की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन जिन्हें समझ में नहीं आता वो उतार भी सकते हैं, और अगर उसी बात को अपने शब्दों में लेकर लिखेंगे तो और भी अच्छे मार्क्स उनको प्राप्त हो सकते हैं। Apathit Gadyansh का उद्देश्य, मूल्यांकन हेतु Apathit Gadyansh दिए जाने का उद्देश्य है छात्रों के भाषा बोध का पता लगाना, यानी जो छात्र लिख रहे हैं उनका भाषा बोध क्या है उससे वो पता चल जाता है। अर्थात यह जानना है कि छात्र उस गद्यांश की भाषा को समझते हैं या नहीं। साथ ही इसमें उनकी अभिव्यक्ति क्षमता का भी पता चल जाता है, क्योंकि उनकी अभिव्यक्ति का जो क्षमता है वो क्या है वो भी पता चल जाता है। क्योंकि जब बच्चा गद्यांश पढ़कर उसका आंसर ढूंढ कर कर लेता है तो उसकी क्षमता यानी सही है, और अगर वो पढ़कर आंसर सही नहीं दे पा रहा है तो इसका मतलब उसे गद्यांश समझ में नहीं आया है। आइए देखते हैं Apathit Gadyansh लिखते समय हमें किन किन बातों का ध्यान में रखना चाहिए। नंबर वन है, दिए गए गद्यांश का एक दो बार मौन वाचन करें तथा उसे समझने का प्रयास करें। यानी जो गद्यांश दिया गया है उसे एक या दो बार मन में उसको पढ़े और उसे समझने का प्रयास करें। यानी वो पैराग्राफ में क्या दिया गया है उसे ध्यान से पढ़िए और समझिए कि किसके बारे में पैराग्राफ बताया जा रहा है। फिर है सेकंड, प्रश्नों को अलग अलग पढ़ें मतलब एक साथ नहीं कि मतलब आप पैराग्राफ पढ़ लिया आपने, उसके बाद आप जो है प्रश्नों को अलग अलग पढ़ें और प्रत्येक प्रश्न के संभावित उत्तर को गद्यांश में रेखांकित करें। यानी कहने का तात्पर्य है कि जैसे आपने पैराग्राफ पढ़ लिया, आपको समझ में आ गया तो आप ऐसा करिए कि पहले क्वेश्चन पढ़िए, question number one, question number one पढ़ने के बाद कि क्वेश्चन नंबर वन पूछ क्या रहा है, फिर आप पैराग्राफ पढ़िए। जब आपको उसका आंसर मिल जाए तो आप वहाँ पर उसको पेंसिल से टिक कर दीजिए कि क्वेश्चन नंबर वन या आंसर नंबर वन। तो आपको ये क्लियर हो जाएगा कि फिर क्योंकि दूसरा क्वेश्चन या तीसरा क्वेश्चन उस लाइन में नहीं जाएगा, उसके बाद जो आंसर होगा उसके बाद ही होगा, तो इसलिए फिर आप लोग नीचे आराम से उसके आगे से पढ़ सकते हैं। जब प्रश्नों के उत्तर लिखना प्रारंभ करें तो लेखक द्वारा कही गई बात को सरल एवं स्पष्ट भाषा में छोटे छोटे वाक्यों में व्यक्त करें। यानी बहुत से बच्चे होते हैं कि बेटा कि पूरा पूरा पैराग्राफ उतार देते हैं, तो इसमें आपको अपने जो पैराग्राफ दिया गया है उसे अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा कठिन शब्द है तो उसे आप अपने शब्दों में सरल करके भी लिख सकते हैं। और ज़रूरी नहीं कि बहुत बड़े बड़े आंसर हो, आंसर इतना हो कि आपको निर्धारित अंक प्राप्त हो सके। ओके, फिर है जो भी कहना हो कम से कम शब्दों में कहें, यानी अपनी बात को आप रखिए लेकिन संक्षिप्त में कहिए, यानी अपनी बात को प्रश्न के आधार पर ही उत्तर दीजिए, उसमें बढ़ा चढ़ा के लिखने की आवश्यकता नहीं है। यदि शीर्षक देना हो तो किसी एक पेज पर सोचकर दो तीन शीर्षक लिख लें, फिर उनमें से जो सबसे अधिक उपयुक्त लगे उसे उत्तर के रूप में लिखें। यानी आपको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है शीर्षक, शीर्षक आप लोग पहचान नहीं पाते, तो आपको आप पैराग्राफ पढ़ना शुरू करिए, किसके बारे में ज़्यादा बात की जा रही है या किसे किसके आधार पर पैराग्राफ दिया हुआ है, या पैराग्राफ के बारे जो पैराग्राफ आपने पढ़ा पूरे पैराग्राफ में कौन विशेष लग रहा है वो आप नोट कर लीजिए। फिर उसके बाद आपको जो सही लगे उसे आप उत्तर के रूप में लिख सकते हैं। तो मेरे ख्याल से अब आपको Apathit Gadyansh की अर्थ और उद्देश्य तथा उसका आंसर लिखते समय किन किन बातों को ध्यान में रखना है अब आपको समझ में आ गया होगा।
तो आइए हम लोग उदाहरण देखते हैं कि हाँ आई अभी कुछ स्टूडेंट्स के क्वेश्चन थे कि क्या Apathit Gadyansh भी पेपर में आते हैं? Apathit Gadyansh आते हैं बेटा, टेन मार्क्स के आते हैं और वो कहीं से भी हो सकता है, आपके बुक से भी हो सकता है, आपके बुक के बाहर से भी हो सकता है। तो इसलिए जितना अभ्यास आपको कराया जा रहा है उतना आप अभ्यास करिए। वो हो सकता है कि जो हम लोग करा रहे हो सकता है उसी में से भी आ सक, आ जाए। तो आइए देखते हैं बच्चन जी, यहाँ पर बच्चन जी की कौन, किसके बारे में बात कर रहे हैं हम? ये अमिताभ बच्चन के फादर हरिवंश राय बच्चन के बारे में बात कर रहे हैं हम। बच्चन जी ने जितना आदर अपने साहित्य का किया उतना ही भारत तथा विदेशों के साहित्य का भी किया। यानी हरिवंश बच्चन राय जो थे वो अपने देश के साहित्य का तो सम्मान करते ही थे, साथ साथ विदेशों के साहित्य का भी और भारत के साहित्य का भी सम्मान किया। इसलिए समय समय पर अनुवाद संबंधी नीति बनाते हुए उन्होंने भाषा की गरिमा बनाए रखने पर बहुत बल दिया। और यहाँ पर उन्होंने जो साहित्य लिखा उसका जो अनुवाद किया, उन्होंने अपनी भाषा को सर्वोपरि रखा, यानी अब सबसे ऊपर अपनी भाषा का ही उदाहरण दिया और अपनी भाषा का ही गरिमा बनाए रखने का प्रयास किया। उनका कहना था कि अंग्रेजी का अनुवाद बाजारू स्तर की हिंदी में मांगना हिंदी के साथ अन्याय करना है। उन्होंने हिंदी अंग्रेजी का अनुवाद नहीं किया, उन्होंने सिर्फ हिंदी का ही प्रयोग किया है। जब जब हिंदी अंग्रेजी के स्तर तक उठने की कोशिश करती है तो उस पर तुरंत दोष लगाया जाता है कि वह कठिन और क्लिष्ट है, और जब वह उसमें घबरा कर आदि सरलता की ओर जाती है तो उसे अपरिपक्व कह दिया जाता है। बच्चन जी ने अपने गद्य और पद्य दोनों में ही एक सुंदर, सुगठित और सरल हिंदी का प्रयोग करके यह सिद्ध कर दिया कि आवश्यकता के अनुसार संस्कृत की ओर झुकती हुई हिंदी भी लोकप्रिय और लोकरंजन हो सकती है। लोगों का कहना होता है कि हिंदी बहुत कठिन होता है, लेकिन यहाँ पर बच्चन जी ने ये कहा कि कोई चीज़ कठिन नहीं होता है और उन्होंने यह साबित भी कर दिया। उन्होंने अपने गद्य और पद्य में हिंदी साहित्य का ही प्रयोग किया है और उन्होंने ये भी कहा है कि संस्कृत जो आपकी है, उनके संस्कृत भी जो है आपकी लोकप्रिय या लोकरंजन हो सकती है। मतलब उनका कहने का तात्पर्य है कि आवश्यकता के अनुसार संस्कृत की ओर झुकती हिंदी भी लोकप्रिय और लोकरंजन हो सकती है, क्योंकि बहुत सी कविताएँ ऐसी होती जो संस्कृत के शब्द होते हैं तो हम लोगों को या आप कुछ बच्चों को समझ में नहीं आती है, तो उसका भी वो उल्लेख कर दिया कि वो भी एक लोकप्रिय रंजन होता है मतलब पढ़ने में अच्छा लगता है। तो आइए इसका क्वेश्चन हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, हिंदी पर हिंदी पर क्या दोष लगाया जाता है तथा उसे कब अपरिपक्व कह दिया जाता है? आंसर देखते हैं। जब जब हिंदी अंग्रेजी के स्तर तक उठने की कोशिश करती है तब तब उस पर यह दोष लगाया जाता है कि वह क्लिष्ट है तथा जब वह सरलता की ओर जाती है तो उसे अपरिपक्व कह दिया जाता है। यानी जब वह अंग्रेजी के स्तर तक उठने की कोशिश करती है तो उसे कह दिया जाता है कि वह कठिन है और जब वह सरलता की ओर जाती तो उसे वह कह दिया जाता है कि ये अपरिपक्व है। ओके, समझ में आ गया। Question number two, sorry question number one इसमें था आपका, अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद किए जाने के संबंध में बच्चन जी क्या चाहते हैं? इसका आंसर है, अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद किए जाने के संबंध में बच्चन जी चाहते थे कि अनुवाद बाजारू हिंदी में बिल्कुल न किया जाए। वे मानते थे कि बाजारू हिंदी में अनुवाद की मांग हिंदी के साथ अन्याय है। फिर क्वेश्चन नंबर टू भी हमने आपको बताया था, हिंदी पर क्या दोष लगाया जाता है तथा उसे कब अपरिपक्व कर दिया जाता है। हमने आपको आंसर ही बता दिया था। जब किसी हिंदी अंग्रेजी के स्तर तक उठने की कोशिश करती है तब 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 उस पर यह दोष लगाया जाता है कि वह क्लिष्ट है तथा जब वह सरलता की ओर जाती है तो उसे अपरिपक्व कर दिया जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर थ्री, कौन सी हिंदी लोकप्रिय और लोकरंजन हो सकती है तथा इस बात को बच्चन जी ने किस प्रकार प्रमाणित किया? आंसर आइए देखते बेटा। आवश्यकता के अनुसार संस्कृत की ओर झुकती हुई हिंदी लोकप्रिय और लोकरंजन हो सकती है। इस बात को बच्चन जी ने अपने गद्य और पद्य दोनों में ही एक सुंदर सुगठित और सरल हिंदी का प्रयोग करके प्रमाणित कर दिया है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा। क्वेश्चन नंबर फोर, भारतीय एवं विदेशी साहित्य के प्रति बच्चन जी का क्या दृष्टिकोण था? क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर देखते हैं। बच्चन जी जितना आदर भारतीय साहित्य का करते थे उतना ही आदर विदेशी साहित्य का भी करते थे।
ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव, अनुवाद संबंधी नीति बनाते समय बच्चन जी ने किस बात पर अधिक बल दिया है? यानी जो अनुवाद संबंधी नीति बनाया था बच्चन जी ने, तो किस बात पर अधिक बल दिया था? आइए देखते हैं आंसर। अनुवाद संबंधी नीति बनाते समय बच्चन जी ने भाषा की गरिमा बनाए रखने पर अधिक बल दिया। इन्होंने जो भी किया है अपनी भाषा को उच्च रखकर ही किया है और उन्होंने अपनी भाषा की गरिमा बढ़ाए रखने के लिए कार्य किया है, यानी उस पर अधिक बल दिया है। तो मेरे ख्याल से फर्स्ट पैराग्राफ आपको समझ में आ गया होगा। तो आइए सेकंड पैराग्राफ देखते हैं। दो पैराग्राफ आपको दे रहे हैं, दोनों आपको फेयर कॉपी में करना है। तो क्वेश्चन नंबर पैराग्राफ टू, संसार में अमरता ऐसे ही लोगों को मिलती है जो अपने पीछे कुछ आदर्श छोड़ जाते हैं। यानी अमरता मतलब जो इनकी मृत्यु के बाद भी लोग अमर रहते हैं सबके मनों में या सबके बीच में, तो उसे ही अमरता कहते हैं। और जो अपने पीछे आदर्श छोड़ जाते हैं और जिनका और जिनका स्थायी मृत्यु होता है, यानी जो अपने अच्छे कर्म करके जाते हैं तो उनकी मृत्यु के बाद लोग उन्हें याद करते हैं उनकी मृत्यु के बाद। अधिकतर यही देखा गया कि ऐसे व्यक्ति संपन्न परिवार में बहुत कम पैदा होते हैं। अधिकांश ऐसे लोगों का जन्म मध्यम वर्ग या गरीब परिवारों में ही होता है। ये कवि का मानना है कि जो अच्छे कर्म हो, करने वाले होते हैं वो अधिकतर ऐसे होते हैं कि जो बहुत ज़्यादा अमीर होते हैं वो ऐसा नहीं करते। वो या तो संपन्न परिवार या मिडिल फैम, मिडिल फैमिली होते हैं या गरीब परिवार से होते हैं। संपन्न परिवार थोड़ा सा उनको ऐसा लगता है कि जो उनके पास बहुत ज़्यादा होता है वो कम खर्च करना चाहते हैं, लेकिन जिनके पास मीडियम है या कम है वो दूसरों पे भी और अपने पे भी ज़्यादा खर्च करने का प्रयास करते हैं। आइए आगे देखते हैं बेटा। मनुष्य में विनय, उदारता, कष्ट सहिष्णुता, साहस आदि चारित्रिक गुणों का विकास आवश्यक है। ये गुण व्यक्ति के जीवन को अहंकारी, अहंकारहीन तथा सादा सरल बनाते हैं। जीवन में सादगी लाने के लिए दो बातें <clears throat> विशेष रूप से करनी है। प्रथम, कठिन से कठिन परिस्थितियों में धैर्य को न छोड़ना। दूसरा, अपनी आवश्यकताओं को न्यूनतम रखना। यानी आपके सामने कितना भी कठिन समस्या हो, वो कभी भी अपने धैर्य को नहीं छोड़ना चाहिए और अपनी आवश्यकता को सब कम से कम रखनी चाहिए। यानी अपनी आवश्यकताओं को हमें पर नियम या थोड़ा सा लागू करना चाहिए कि हमें अपने आवश्यकता जिससे होती है, हमारी बहुत सी इच्छाएँ होती है, लेकिन सारी इच्छाओं को पूर्ण नहीं हो किया जा सकता है तो अपनी इच्छाएँ हमें कम से कम रखनी चाहिए। आइए देखते हैं। सादगी का विचारों से भी घनिष्ठ संबंध है। हमें सादा जीवन व्यतीत करना चाहिए और अपने विचारों को उच्च बनाए रखना चाहिए। व्यक्ति की सच्ची पहचान उसके विचारों और करनी से होती है। मनुष्य के विचार उसके आचरण पर प्रभाव डालते हैं और उसके विवेक को जागृ, जागृत रखते हैं। विवेकशील व्यक्ति ही अपनी आवश्यकताओं को सीमित करता है। सादा जीवन व्यतीत करने वाले व्यक्ति को भी कभी हतप्रभ होकर अपने आत्मसम्मान आत्मसम्मान पर आँच नहीं आने देनी चाहिए। सादगी मनुष्य के चरित्र का अंग है, वह बाहरी चीज़ नहीं है। यानी आत्मसम्मान पर ऐसा कार्य करें कि हमारे आत्मसम्मान पर आँच ना आए और सादगी ही मनुष्य के जीवन का जो अंग होता है और कोई वो चीज़ नहीं है जिसे हम पहन लें या उतार के रख दें। तो हमें अपने आत्मसम्मान को बनाए रखना चाहिए बेटा यहाँ पे। तो आइए इसका क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, संसार में अमरता किन लोगों को मिलती है, यानी किन लोगों को मिलती है तथा ऐसे लोगों का जन्म प्रायः किन परिवारों से होता है? तो आइए आंसर देखते हैं। संसार में अमरता उन लोगों को मिलती है जो अपने पीछे कुछ आदर्श छोड़ जाते हैं तथा जिनका स्थायी मृत्यु होता है। इस तरह के अधिकांश लोगों का जन्म प्रायः मध्यम वर्गीय या गरीब परिवारों में होता है। ये कवि का मानना है बेटा। सेकंड है, चारित्रिक गुणों के विकास के लिए कौन कौन से गुण आवश्यक है तथा ये गुण मनुष्य को क्या बनाते हैं? आंसर है, चारित्रिक गुणों के विकास के लिए विनय, उदारता, कष्ट सहिष्णुता, साहस आदि गुण आवश्यक हैं तथा ये गुण मनुष्य को अहंकारहीन एवं सरल बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर ग, जीवन में सादगी लाने के लिए कौन सी दो बातें करनी है? उत्तर है, जीवन में सादगी लाने के लिए दो बातें विशेष रूप से करनी है। पहले, कठिन से कठिन परिस्थितियों में धैर्य न छोड़ना तथा दूसरी, अपनी आवश्यकताओं को न्यूनतम बनाना। क्वेश्चन नंबर है आपका घ, यानी क्वेश्चन नंबर फोर, व्यक्ति की सच्ची पहचान किस बात से होती है? आंसर देखिए यहाँ पे, व्यक्ति की सच्ची पहचान उसके विचारों एवं उसके कार्यों से होती है। यानी यहाँ पे दिया गया है कि अगर हम व्यक्ति को पहचानते हैं और उसकी पहचान कैसी होती है तो आप देख सकते हैं कि उसकी सच्ची पहचान उसके विचारों एवं उसके कार्यों से होती है, ना कि उसके पहनावे से होती है। बेटा इस चीज़ को आप लोग भी बहुत ध्यान में रखिएगा कि दिखावे की ज़िंदगी चार दिन की होती है, उसके बाद रियल जो लाइफ होती है उसी में हमें अपने जीवन को बिताना चाहिए। तो दिखावा कभी भी हमें नहीं करना चाहिए। हमारे पास जो भी है हमें उसमें खुश रहना चाहिए, उसमें संतुष्ट रहना चाहिए। यही हमारी अच्छे कर्म की पहचान होती है, अच्छे परिवार की पहचान होती है। क्वेश्चन नंबर फाइव, कौन सा आंतरिक गुण मनुष्य के चरित्र का अंग है? यहाँ पर देखिए, सादगी मनुष्य के चरित्र का आंतरिक अंग है और सादगी ही जो मनुष्य की होती है पहचान होती है और वही उसका आंतरिक अंग होता है। क्योंकि मनुष्य के जो मन होते हैं बेटा वो विचरते तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन विचरने से या मन के इच्छाओं को पूर्ति, हर पूर्ति नहीं की जा सकती। इसलिए हमें कम से कम अपनी आवश्यकता रखनी चाहिए और अपनी आवश्यकताओं पर काबू रखना चाहिए और कभी भी हमें दूसरों को देखकर अपने आप को बढ़ाने का प्रयास नहीं करना चाहिए कि दूसरे के पास बहुत बड़ी गाड़ी है, बहुत बड़ा बंगला है तो हमें भी ऐसा होना चाहिए, हमारे पास भी। तो ये ज़रूरी नहीं है। हमारे पास जितना है हमें उसी में खुश रहना चाहिए, संतुष्ट रहना चाहिए और जितना हो सके सादगी जीवन व्यतीत करना चाहिए। तो दोनों पैराग्राफ मेरे ख्याल से आपको बेटा समझ में आ गया होगा और जो भी ना समझ में आया होगा स्लॉट ओपन कर देंगे, आप हमसे पूछ सकते हैं। तो आप लोग मेरे ख्याल से फेयर कॉपी तैयार कर रहे होंगे। फेयर कॉपी जिनकी तैयार हो जाए वो हमें मेरे पर्सनल नंबर पर सेंड कर दें। हम उनका नाम, कुछ बच्चे भेज भी रहे हैं, हम उनका नाम नोट कर रहे हैं कितने बच्चों ने भेजा है और असाइनमेंट मार्क्स उन्हीं बच्चों को देंगे। ओके, तो ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते बेटा। Thank you.